तो यहां पर दोस्तो यह देखो यह printer है laser jet pro mfp m126 nw दोस्तो इस printer में क्या है जैसे हम इसको ओन करते हैं तो इसमें used j black cartridge का error आता है जैसे दोस्तो यहां पर देखो हम जैसे printer को ओन करेंगे ना उसके बाद यहां पर एक error show होगा आप यहां पर देखो अभी यह ओन हो रहा है यहां पर मैं आपको error दिखाता हूँ यह on होने में दोस्तो थोड़ा पूस time लेगा अगर आप channel पर नहीं हो तो channel को subscribe जरूर करें और video को like जरूर करें दोस्तो दोस्तो यहां पर processing चल रही है जैसे यह on होगा तो मैं आपको यहां पर error बताऊंगा अभी दोस्तो यह देखो यह यहां पर on हो चुका है अभी आम इसमें okay की प्रेस करेंगे जैसे हम okay प्रेस करेंगे तो उसके बाद अब आप यहां पर देख सकते हो यहां पर आपको यहां पर zoom करके दिखा देता हूं यह देखो दोस्तो यहां पर यह ऐसे साफ नयार मैं यहां पर अभी एक photo डाल द हम इसमें दोस्तो यह चीप है यह चीप का error आठाए यह दोस्त आपको simply क्या करना है जो आपके पास white tape होती हैix white Ivory tape को हलकिसी ब्लग के बताता हूं white tape को दोस्त आपको वाइट टेप ले लेनी है वाइट टेप आप जैसे ही लोगे उसके बाद आपको इस चिप पर वाइट टेप को लगा देनी है आप जैसे दोस्तों इस चिप को पूरी को डख देनी वाइट टेप से आप जैसे डखोगे यहां पर देखो मैंने इसको पूरी को cover कर दी है आप जैसे इसको cover करोगे उसके बाद में दोस्तों simply आपको इस cartridge को यहाँ पे लगा देनी है आप जैसे warning आ रही है इसे कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों वह जो warning आ रही थी वह तो अट चुकी है दोस्तों वह वर्निंग अमारी जो चिप होती है उसकी चिप की problem आ रहती है अगर आपके भी आएसी problem आती है तो आप simply white tape का यूज कर सकते हो white tape नहीं तो जो वह खाकी रंकी tape आती है उसका भी यूज कर सकते हो आपके problem सोल हो जाएगी अगर आपको इवीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें कमेंट करें और चैनल पर नहीं होता दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद मिलते हैं किसी नई वीडियो में नई टोपिक के साथ जाएं